उपाध्यक्ष मोहदय अगर भारत की आर्थिक व्यवस्था को हम देखें तो यह कहने में कोई पुटी नहीं होगी की कृषी उसका आधार है किसी भी देश की सामाजिक और आर्थिक इस्थिती उस देश की भूमी की उत्पाधन शक्ती पर निर्भर रहा करती है यदि भूमी की उत्पाधन शक्ती में कोई कमी हो जाती है तो उस देश की आर्थिक और सामाजिक इस्थिती में भी कुछ परिवर्तन आरंब हो जाता है कृषी भारत के लिए एक आर्थिक व्यवस्था ही नहीं है यह एक संस्कृती भी है जो लोग आंदोलन में विश्वास रखते हैं इनको पता ही होगा कि जितने भी आंदोलन इस देश में होते हैं वे समाज के नाम से धर्म के नाम से जाती के नाम से या राजनीती के नाम से होते हैं ऐसे आंदोलनों में कोई भी समाज शामिल हो लेकिन कृषी समाज उसमें शामिल नहीं होता है उस आंदोलन के साथ कृशी समाज की सहनुभूती भी नहीं होती है इसलिए यदि सभी बातों को ध्यान में रख कर हम देखें तो इस देश के लिए आवश्यक यह होगा कि हमारी संस्कृती की रक्षा के लिए और जीवन प्रनाली की रक्षा के लिए कृशी पर विशेश ध् क्रिशी के छेत्र में इस वर्ष काफी प्रगती हुई है यदि आप 1801 से 1901 तक का काल देखें तो आप देखेंगे की हमारे देश में 31 अकाल पड़े जिन में 4 करोड लोग मरे लेकिन आज हमारे खाद्य मंत्राले ने 100 रुपिये मन के भाव पर गेहुँ खरीद कर एक भी आदमी को मरने नहीं दिया इसके लिए हमारा खाद्य मंत्राले बधाई का पात्र है एक बात मैं विशेश रूप से इस अवसर पर कहना चाहता हूं आज कल हम लोग मानव शक्ती पर ज्यादा ध्यान ने देकर पूंजी पर ज्यादा निर्भर रहने की कोशिश करते हैं आपको याद होगा लगभग पांच दसक पहले मैं जापान की आर्थिक व्यवस्था बिगड़ गई थी लेकिन वहां के 60 लाक कास्त कारों ने क्रशी शिक्षा के बल पर इतना अनाज पैदा करके दिखलाया की आज वे 10 करोड आदमियों का पालन पोशन कर रहे हैं वहां पर 30 ऐसे विश्विध्याल्य हैं जिन में क्रशी की शिक्षा दी जाती है जिन से 16,000 छात्र प्रतिवर्ष शिक्षा प्रात करके निकलते हैं आज हमारे देश में परियाप्त क्रशी विश्विध्याल्य स्थापित हो चुके हैं हमारे देश की 120 करोड जन संख्या को द्रश्टी में रखते हुए जापान एक बहुत छोटा सा राज्य है शायद हमारे राजस्थान से कुछ ही बड़ा है अपाध्यक्ष मोहदय यह ठीक है कि हम प्रगती शील हैं लेकिन हमारी गती में तेजी आनी चाहिए श्रम की तरफ हमारा अधिक ध्यान जाना चाहिए जो पंच वर्षिये योजनाई हमने बनाई हैं उनमें हमारा लक्ष्य केवल यह नहीं था कि हम अधिक अन पैदा करें हमारा लक्ष्य यह भी था कि अच्छे आदमी पैदा करें जिससे कि भारत में रहने वाले प्रत्येक नागरिक का ठीक विकास हो मैं इस बात से सहमत हूं की राज्यो में जहां बहुमत के आधार पर विरोधी दलों की सरकारे हैं उनको तोड़ने का अधिकार केंदर को नहीं होना चाहिए लेकिन फिर भी हमें इस्तिती को देखते हुए भेद करना चाहिए गुजरात की सरकार तूट गई इसके लिए हमको अफसोस नहीं करना चाहिए जहां तक इस बिल का संबंद है मैं इसकी कमियों की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहता हूं जिससे की आपको उसे ठीक करने की प्रेरना मिले और इसको आप ठीक करके वहां की जनता का काम चलाएं इसका आश्य यह भी नहीं है की जो पार्टी सरकार चलाती है वह सब सही काम करती है लेकिन फिर भी मैं यह मानता हूं की जो गुजरात की सरकार तूट गई वह अच्छी बात हुई है गुजरात के लिए आपने संसद सदस्यों की जो समीती बनाई है वह एक ठीक कदम है लेकिन इस बात का आश्वाशन भी आपको देना चाहिए की राज्य और जिला इस तर पर जो समीतियां आप बनाने जा रहे हैं उनको सर्वदलिय बनाएंगे ताकि जनता की जो कठनाईयां हैं वे आपके सामने प्रतियक्ष रूप से आ सकें और उनकी भावना के अनुसार वहाँ पर कुछ काम हो सके अगर ऐसी व्यवस्था नहीं होगी और बाहर के लोगों को आप उन समीतियों में रखेंगे जिनको गुजरात की समस्याओं का कुछ भी ज्यान नहीं है तो परिनाम यह होगा कि आप गुजरात की समस्याओं को हल नहीं कर सकेंगे इसलिए मैं सुझाव देना चाहता हूँ की आप इसमें ऐसी कानूनी व्यवस्था करें की जिससे विभिन इस्तरों पर सर्वदलिय समीतियां बनाई जा सकें और उनके माध्यम से सरकार के सामने सुझाव आएं की वहां पर किस तरह से काम होना चाहिए गुजरात ओध्योगिक मामलों में अन्य राज्यों से थोड़ा भिन है फिर भी वहां की इस्थिति यह है है की आज भी प्रतिव्यक्ति आए 300 रुपे से अधिक नहीं है वह आज गुजरात में अन्य राज्यों के मुकाबले सबसे अधिक कर लगे हुए हैं यह है उचित नहीं है